आज सुनिये श्री सत्य नारायन व्रत कथा, बुलू सत्य नारायन भगवान की जय एक समय नैमिशार नितीर्थ में शोनक आदी सभी रिश्यों और मुनियों ने पुरान शास्त्र के वेत्ता श्री सूत जी महराद से पूछा हे महामुने, किस व्रत अत्वा तपस्या से मनुवांशित फल प्राप्त होता है, उसे हम सब सुनना चाहते हैं श्री सूत जी बोले, इसी प्रकार देवर्शी नारत जी के द्वारा भी पूछे जाने पर भगवान श्री कमलापती जी ने उनसे जैसा कहा था, मैं उसे कह रहा हूँ, आप लोग साब्धान होकर सुनिये एक समय योगी नारत जी लोगों के कल्यान की कामना से विविद लोकों में ब्रहमन करते हुए, प्रत्वी लोक में आए और यहां उन्होंने अपने कर्म फल के अनुसार, नाना योनियों में उत्पन सभी प्राणियों को अनेक प्रकार के कलेश दुख भोगते हुए देखा, तथा किस उपाए से इनके दुखों का सुनिश्चित रूप से नाश हो सकता है ऐसा मन में विचार करके वे विश्णू लोक को गए वहां चार भुजाओं वाले शंख, चक्र, गदा, पद्म और वन्माला से विभूशित शुक्ल वण भगवान श्री नाराण जी के दर्शन कर उन देवाधी देव कीवे इस्तुती करने लगे देवर्शी नारत बोले, हेवाणी और मन से परे स्वरूप वाले, अनंत शक्ती संपन, आदी मध्य और अंत से रहित, निर्गुण और सकल कल्यान में कुणों से संपन, भगतों की पीडा नस्ट करने वाले परमात्मन आपको मेरा नमस्कार है इस्तुती सुनने के पश्चात भगवान श्री हरी ने देवर्शी नारत से कहा, महाभाग आप किस प्रयोजन से यहां आए हैं, आपके मन में क्या है, तब देवर्शी नारत कहने लगे हे भगवन, प्रत्वी लोग में अपने पाप कर्मों के द्वारा, विभन योनियों में उत्पन, सभी लोग बहुत प्रकार के कलेशों से दुखी हो रहे हैं हे प्रभू, किस लगू उपाये से उनके कस्टों का निवारन हो सकेगा, यदि आपकी कर्पा मेरे उपर हो तो वह सब मैं सुनना चाहता हूँ, आप कर्पा पूर्वक ये सब मुझे बताएं तब श्री भगवान ने कहा, हेवत्स, संसार के उपर अनुग्रह करने की इच्छा से आपने बहुत अच्छी बात पूछी है जिस व्रत के करने से प्राणी मोह से मुक्त हो जाता है, उसे मैं आपको बताता हूँ, सुनिए हेवत्स, स्वर्ग और प्रत्वी लोक में दुरला भगवान सत्य नारण का एक महान व्रत हैं, आपके इसनेह के कारण इस समय मैं उसे कह रहा हूँ, अच्छी प्रकार विधी विधान से भगवान सत्य नारण जी का व्रत करके, मनुष्य, शीगरही, सुख प्राप्त कर, भगवान की ऐसी वानी सुनकर देवर्शी नारण कहने लगे, हे प्रभू, इस व्रत को करने का फल क्या है, इसका विधान क्या है, इस व्रत को किसने किया, और इसे कब करना चाहिए, ये सब भी विस्तार पूर्वग बतलाए, तब भगवान श्री हरी कहने लगे, यह श्र प्रवत्र विजय प्रदान करने वाला है जिस किसी भी दिन भक्ती और श्रद्धा से समन्वित होकर मनुष्य ब्रहामनों और बंधु बांध्वों के साथ धर्म में ततपर होकर सायंकाल में भगवान श्री सत्य नारायन जी की पूजा करे नैवेदि के रूप में उत्तम उनके भाव में साथी का चौन शक्कर या गुड ये सब योगी सामगरी सवाया मात्रा में एकत्रित कर निवेदित करनी चाहिए बंधु बांधवों के साथ श्री सत्य नारायन भगवान जी की कथा सुनकर ब्रहामनों को भोजन कराना चाहिए भक्ती पुर्वक प्रसाथ ग्रहन करके निरत्य गीत आधी का आयोजन करना चाहिए इसके पस्चात भगवान सत्य नारायन का इस्मरन करते वे अपने घर को जाना चाहिए ऐसा करने से मनुश्यों की मनुकामना अवश्य पूर्ण होती है विशेश रूप से कल्यूग में प्रत्वी लोग पर यह सबसे छोटा और सरल उपाय है दूसरा अध्याए श्री सूत जिने कहा हे रिश्यो जिन्होंने पहले समय में इस प्रत को किया है उसका इतिहास भी बताता हूँ आप सब ध्यान पूर्वक सुने सुन्दर काशिपुरी नगरी में एक अत्यनत निर्धन ब्रहमन रहता था वह ब्रहमन भूख और प्यास से बेचैन होकर प्रत्वी पर घूमता रहता था ब्रहमनों से प्रेम करने वाले श्री विश्नुजी ब्रहमन को देखकर एक दिन बूढे ब्रहमन का रूप धारन कर ब्रहमन के पास जाकर आदर के साथ पूछने लगे हे विप्रदेव तुम नित्य ही दुखी होकर प्रत्वी पर क्योंग हूंते हो तब उस ब्रहमन ने कहा मैं भिक्षा के लिए प्रत्वी पर विचरता हूँ हे भगवन यदि आप इससे छुटकारा पाने का कोई उपाय जानते हो तो करपा कर मुझे बताए व्रत ब्राहमन का रूप धारन किये श्री विश्नु जी ने कहा हे ब्राहमन श्री सत्य नारैन भगवान मनुवांचित पल देने वाले हैं इसलिए तुम उनका पूजन करो इससे मनुष्य सब दुखों से मुक्त हो जाता है ब्राहमन को व्रत का सारा विधान बता कर बूढ़े ब्राहमन का रूप धारन करने वाले श्री भगवान जी अंतर ध्यान हो गए जिस व्रत को व्रत ब्राहमन ने बताया है मैं उसे अवश्य करूँगा ऐसा निश्चे कर वह ब्राहमन घर चला गया अगले दिन वह जल्दी उठा और श्री सत्यनाराण जी का व्रत करने का निश्चे कर भिक्षा मांगने के लिए चल दिया उस दिन उसको भिक्षा में बहुत सारा धन मिला जिससे उसने पूजा का सामान खरीदा और घर आकर अपने बंधु बांधों के साथ श्री सत्यनाराण जी का व्रत किया ऐसा करने से वहब्रामन सब दुखों से छूट कर अनेक प्रकार की सुक समरिधियों से युक्थ हुआ तब ही से वहब्रामन हर मांस यह व्रत करने लगा इसी प्रकार श्री सत्य नाराण जी के वृत को जो शास्त्र विधी के नुसार करेगा वह सब पापों से मुक्त होकर मुक्ष को प्राक्थ हो जाएगा आगे भी जो मनुष्य प्रत्वी पर श्री सत्य नाराण जी का वृत करेगा वह सब दुखों से छूट जाएगा इस तरह नारत जी से सत्यनारण भगवान का कहा हुआ वरत मैंने आप से कहा तब रिश्यों ने कहा हे मुनिष्वर संसार में इस विप्र से सुन कर किस-किस ने इस वरत को किया यह भी हम सब सुनना चाहते हैं तब श्री सूत जी महराज कहने लगे हे मुनियों जिस जिस प्राणी ने इस व्रत को किया है उन सब की कथा भी सुनो एक समय वह ब्रहमण धन और एश्वरी के नुसार बंधू बांधूं के साथ व्रत पूजन कर रहा था कि उसी समय एक लकड़ारा आया उसने लकड़ियां बहारक दी और ब्रहमण के घर में चला गया प्यास से व्याकुल लकड़ारे ने ब्रहमण को व्रत करते वे देखा तो वह अपनी प्यास को भूल गया उसने ब्रहमण को नमसकार किया और पूछा हे प्रहामर्दीता आप यह किसका पूजन कर रहे हैं इस व्रत को करने से क्या फल मिलता है किरपयाकर मुझे भी बताएं तब प्रहामर्णी कहा सब मनुकामनाओं को पूर्ण करने वाला यह श्री सत्य नारायन जी का व्रत है इनकी ही क्रपा से मेरे यहां धंधान आदिकी व्रत ही हुई है विप्र से इस व्रत के बारे में जानकर वह लकड़ारा बहुत प्रसन हुआ भगवान का चर्णा मृत लेकर और भोजन करने के ब एसा मन में विचार कर वह लकड़ारा लकड़ियां लेकर अपने सिर पर रखकर जिस नगर में धनवान लोग रहते थे वहां चला गया उस दिन लकड़ारे को लकड़ियों के बदले चोग उने दाम मिले अब वह बुढ़ा लकड़ारा बहुत प्रसन होकर पके केले, शकर, शहद, घी, दूद, दही और गेहुं का चोन इत्यादी श्री सत्यनारण भगवान के व्रत की सभी सामगरी लेकर अपनी घर आ गया, फिर उसने अपने बंदु बांधवों को बुला कर विधी विधान के साथ भगवान की पूजा और व्रत किया, उस व्रत के प्रभाव से वह बूढ़ा लकड़ारा, धन पुत्र आदी से युक्त हुआ और संसार के समस्त सुख भोग कर वैकुंट को चला गया, तीसरा अध्याए, श्री सूत जी ने कहा, हेश्रेश्ट मुनियो, अब एक और कथा कहता हूँ, पूर्वकाल में उलका मुख नाम का एक बुद्धी भी थी, भद्र शीला नदी के तठ पर उन दोनों ने श्री सत्यनारण भगवान जी का व्रत किया, साधु नामक एक वैश्य, राजा को व्रत करते देखकर उनसे पूछने लगा, हे राजन, भक्ति युक्त मन से आप यह क्या कर रहे हैं, मेरी सुनने की इच्छा है, तब म महराज उलका मुख ने कहा, हे साधु वैश्य, मैं अपने बंधु बांधों के साल संतान प्राप्ति के लिए महाशक्तिमान, सत्यनारण भगवान जी का व्रत और पूजन कर रहा हूं, तब उसने कहा, हे राजन, मुझे भी इस सब का विध्य विधान बताईए, मैं भी आ वैश्य, खुशी-खुशी अपने घर आ गया, वैश्य ने अपनी पतनी लीलावती से संतान देने वाले उस व्रत का समचार सुनाया, और निश्य किया कि जब हमारे यहां संतान होगी, तब मैं भी इस व्रत को करूँगा, एक दिन उसकी पतनी लीलावती सांसारिक धर्म म जनम दिया, कन्या का नाम कलावती रखा गया, इसके बाद लीलावती ने अपने पती को याद दिलाया कि आपने जो भगवान का व्रत करने का संकल्प लिया था, अब आप उसे पूरा कीजिए, साधु वैश्य ने कहा, हे प्रिये, मैं कन्या के विवहापर इस व्रत को वैश्य ने तुरंथ कलावती के लिए कोई सुयोग्य वर की तलाश की, कंचन नगर के एक सुयोग्य वनिक पुत्र से अपने बंधू बांधू सहित, प्रसन मन से अपनी पुतृ का विवहा उसके साथ कर दिया, वैश्य विवहा के समय भी सत्यनारैन भगवान का व्रत करन भूल गया इस पर श्री सतिनारायन भगवान की लीला हुई अपने कार्य में कुशल साधू नामक वैश्य अपने जमाता सहीत नाव को लेकर व्यापार करने के लिए समुद्र के समीब इस्थित रतनसारपुर नगर में गया दोनों ससुर और जमाई राजा चंद्रकेतु के नगर में व्यापार करने लगे एक दिन भगवान सतिनारायन की माया से प्रेरित एक चोर राजा का धन चुरा कर भागा जा रहा था राजा के दूतों को अपने पीछे आते देखकर चोरों ने घबरा कर राजा के धन को उनकी नाव में रखा और भाग गए जहां ससुर और जमाई थे राजा की दूतों ने जब धन को उनकी नाव में रखा दिखा तो पकड़ कर राजा के पास जाकर कहने लगे महराज हम ये दो चोर पकड़ कर लाए हैं आप आग्या दीजिए राजा ने कारगार में डालने की आग्या दे दी इस प्रकार राजा की आग्या से उ पर बहुत दुखी हुई उनके घर में रखा हुआ सारा धन चोर चुरा कर ले गई एक दिन शारिरिक और मांसिक पीड़ा से और भूख प्यास से अती दुखित होकर भोजन की चिंता में कलावती एक ब्रहमन के घर गई उसने श्री सत्य नारायन भगवान का व्रत होते देख उसने कथा सुनी और प्रशाद ग्रहन का रात को घर आई तब माता ने कलावती से पूछा हे पुत्री तु अब तक कहां रही और तेरे मन में क्या है तब कलावती कहने लगी हे माता मैंने श्री सत्य नारायन भगवान का व्रत होते देखा है तब कलावती के वचन सुनकर लीलावती ने सतिनारण भगवान जी के पूजन की तयारी की। उसने परिवार और बंधूस बांधवों सहित मिलकर श्री सतिनारण भगवान जी का पूजन और व्रत किया। और मनुकामना मांगी कि मेरे पती और दामाज शेकर ही घर लोटाएं। साथी उसने प्रार्थना भी की कि हे प्रभु हम सबके अपराज शमा कीजिए। श्री सत्यनारान भगवान जी इस व्रत से संतुस्ठ हो गए। उन्होंने राजा चंद्रकेतु को स्वपन में दर्शन दे कर कहा। हे राजन जिन दोनों वैश्यों को तुमने बंदी बना रखा है वे निर्दोश हैं उन्हें प्राताकाल ही छोड़ देना। राजा से ऐसा कहकर भगवान अंतरध्यान हो गए। प्राताकाल राजा चंद्रकेतु ने सभा में सभी को अपना स्वपन सुनाया। और सैनिकों को आग्या दी कि दोनों को कारगार से मुक्त कर सभा में लाया जाए। दोनों ने आते ही राजा को प्रणाम किया। तब राजा उनसे कहने लगा, हे महानु भावो, तुम्हें अज्यानतावश ऐसा दुख प्राप्त हुआ है। अब तुम्हें कोई भय नहीं है, अब तुम दोनों मुक्त हो। ऐसा कहकर, राजा ने उन्हें नैने वस्त राभुशन दिये और उनका जितना धन लिया था, उसे दोगुना कर उन्हें आदर और सम्मान से विदा कर दिया। इस प्रकार दोनों वैश अपने घर को चल दिये। भरे हैं। वैश के कठोर वचन सुनकर दंडी रूप में भगवान ने कहा, तुम्हारा वचन सत्य हो। ऐसा कहकर, वे वहाँ से कुछ दूर जाकर समुद्र के किनारे बैठ कए। दंडी महराज के जाने के पश्चात, वैश ने नित्य करिया से निवरित होने के बाद, जब नाओ को उची उठी देखा, तो बड़ी हिरानी हुई। और नाओ में बेल पत्ते आदी देखकर मूर्चित होकर जमीन पर गिर पड़ा। खोश आने पर अत्यंत शोक प्रकट करने लगा, तब उसके जमाई ने कहा, पिता जी आप शोक ना करें, यह दंडी महराज का ही श्टाब है, अतहा उनकी शरण में ही हमें चलना चाहिए, तब ही हमारी मनुकामना पूरी हो सकेगी। हे बणिक पुत्र, मेरी आग्या से ही तुझे बार-बार दुख प्राप्थ हुआ है, क्योंकि तु मेरी पूजा से विमक हुआ है, तब उसने कहा, हे भगवन, आपकी माया से ब्रह्मादी देवता भी आपके रूप को नहीं जान पाते, तब मैं अज्यानी भला कैसे जान सकता हूँ, आप प्रसन हो ये, मैं अपनी सामर्थ के नुसार आपकी पूजा करूँगा, करपया मेरी रक्षा कीजे, और पहले के समान मेरी नौका को धन से भर दीजे, उसके इस प्रकार भक्ति युक्त वचन सुनकर, सत्यनाराण भगवान प्रसन हो गए, और उसकी इच जमाई सहित अपने नगर की ओर चल पड़ा, जब वह अपने नगर के निकट पहुँचा, तब उसने एक दूद को अपने घर भेज दिया, दूद ने वैशे के घर जाकर, उसकी पतनी को नमस्कार किया, और कहने लगा, आपके पती, अपने दमाज सहित इस नगर के समीप आ गए हैं, लीलावती और उसकी कन्या कलावती उस समय भगवान का पूजन कर रही थी, दूद का वचन सुनकर साधू की पतनी ने बड़े हर्श के साथ सत्य देव का पूजन पोर्ण किया, और अपनी पुत्री से कहने लगी, मैं अपने पती के दर्शन को जाती हूँ, त तु भी पूजा समाप्त कर शिगर आ जाना, परंतु कलावती पूजन और परशाद छोड़कर जल्दी जल्दी अपने पती के दर्शन करने के लिए चली गई, परंतु उसको पती के दर्शन प्राप्त ही नहीं हुए, नौका को डूबा हुआ और कन्या को रोती वी देख कर वैश्य दुखी होकर कहने लगा, हे प्रभू, मुझसे या मेरे परिवार से जो भूल हुई है उसे शमा केजिए, इस प्रकार वहर रोने लगा, उसके दीन वचन सुनकर सत्यनारान भगवान फिर से प्रसंद हो गए, तभी आकाश्वानी हुई, हे वैश्य, तेरी कन्य प्रसाद छोड़ कर आई है, इसका पती इसी कारण अद्रिश्य हो गया है, अब यदि तेरी कन्या घर जाकर प्रशाद खाकर लोटे, तो इसका पती इसे अवश्य मिल जाएगा, आकाश्वानी सुनकर कलावती ने घर पहुँचकर पूजन विधिवत समाप्त किया, और प आजवा ध्याए, श्री सूत जी ने आगे कहा, हे रिश्यों, मैं एक और कथा भी कहता हूँ, प्रजा पालन में लीन तुंग ध्वजनाम का एक राजा रहा करता था, उसने भगवान सत्यनारैन का परसाद त्याग कर बहुत दुख पाया, एक समय राजा वन में वनने पश के नीची आया, वहां उसने ग्वालों को भक्ती भाव से बंदू बादवा सहित श्री सत्यनारैन जी का वरत पूजन करते देखा, परन्तु राजा ये सब देखकर भी अभिमानवश ना तो वहां गया, और नहीं सत्यनारैन भगवान को प्रणाम किया, जब ग्वालों ने भगवान सत्यनारैन नहीं किया है, तब वह वापस उसी स्थान पर आया, और ग्वालों के पास गया, और विधिपूर्वक पूजन कर प्रशाद ग्रहन किया, तो सत्यनारैन भगवान की किरपा से सब कुछ पहले जैसा ही हो गया, और फिर वह सारे सुख भोग कर अंत में स स्वर्ग लोग को चला गया, जो मनुष इस परम दुडलब व्रत को करेगा, श्री सत्यनारैन भगवान की किरपा से उसे धन धान की प्राप्ती होगी, इस व्रत के प्रभाव से निर्धन धनी, बंदी, बंधन से मुक्त होकर निर्भय हो जाता है, संतान हीनों को संतान प् प्रहमण ने सुदामा के रूप में जनम लेकर भगवान कृष्ण की भक्ती कर मोक्ष प्राप्त किया, उलका मुख नाम के महराज राजा दशरत बने और श्री रंगनाथ जी का पूजन कर वैकुंठ को प्राप्त हुए, साधु नाम के वैश ने धर्मात्मा और सत्य प्र और वहलकडहरा भील अपने अगले जनम में गुहु नामक निशाद राजा हुआ जिसने भगवान श्री राम के चर्णों की सेवा कर मोक्ष प्राप्त किया, सत्य नारैन भगवान व्रत कथा समाप, सभी प्रेम से बोलिए सत्य नारैन भगवान की जय